हेलो Namskar dosto, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे डिजिटल जमाबंदी के विषय में। डिजिटल जमाबंदी को लेकर बिहार गवर्नमेंट ने 13 मई 2020 को एक पोर्टल लॉन्च किया था, जिसकी सहायता से बिहार के अंदर जितनी भी खाता खेसरे में गड़बड़ी हुआ है जमाबंदी के समय, उसमें हम सुधार कर सकते हैं। बिहार गवर्नमेंट ने इसी उद्देश्य से उस पोर्टल को लॉन्च किया था। लेकिन जो भी प्रक्रिया खाता को खेसरा को सुधार करने की पहले थी, प्रक्रिया अब भी उतना ही जटिल बना हुआ है। ऑनलाइन म्यूटेशन करने के बाद हमें अपने खाता खेसरा में चेंज करने के लिए इस पोर्टल को लॉन्च किया था। पोर्टल Parimarjan पोर्टल को लॉन्च किया गया था ताकि हम अपने खाता खेसरा में सुधार कर सके। इन्हीं सब मुद्दों पर हम बात करेंगे आज, आपको दिखाएंगे कि आप कैसे कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो hey guys, I am Sameer and must welcome all of you on my YouTube channel digital power. दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, साथ ही साथ बेल आइकन दबा दे ताकि कोई भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन या न्यूज आपसे मिस ना हो। तो चलिए हम बात करते हैं ऑनलाइन म्यूटेशन की। जब हम ऑनलाइन म्यूटेशन यानी Dakhil Kharij कराते हैं तो Dakhil Kharij कराने में हमसे जो त्रुटियां हो जाती है, हमसे तो नहीं होती है। जब हम Dakhil Kharij कराते हैं तो उस समय जो ब्लॉक के पदाधिकारी होते हैं उनसे जो त्रुटियां हो जाती है, वहां से जब हम निबंधन करा के आते हैं तो ठीक होता है, लेकिन उसके बाद ब्लॉक में त्रुटियां हो जाती है। फिर इसके सुधार के लिए बिहार गवर्नमेंट ने एक पोर्टल लॉन्च किया, Parimarjan पोर्टल। जब इससे हम अपने खाता और खेसरा को सुधार करते हैं, करने के लिए अप्लाई करते हैं, तो फ्रेंड्स रीडायरेक्ट कर देता है हमको जो भूमि उप समाहर्ता, भूमि सुधार उप समाहर्ता के पास की आप जाइए, डीसीआरएल अपील दायर कीजिए। दोस्तों, इस पोर्टल का लॉन्च करने का जो मकसद था वो चौहद्दी आप सुधार कर सकते हैं, इससे खाता खेसरा में आप सुधार कर सकते हैं जो भी त्रुटियां हुई होगी। लेकिन इसमें जो डाटा दिया गया था, अपलोड किया गया था, थ्री पॉइंट लगभग थ्री पॉइंट सिक्स फाइव करोड़ इतना डाटा 2018 तक का डाटा इसमें अपलोड किया गया था। अगर सरकार 2019 तक की डाटा, दिसंबर 2019 तक की डाटा इसमें अपलोड की होती तो शायद इतनी परेशानियां हमको नहीं झेलना पड़ती जैसा हम सभी जनता को झेलना पड़ रहा है। इसी के रिगार्डिंग बिहार गवर्नमेंट ने क्या किया है, जो उस पोर्टल के अंदर एक सुधार करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है और उस पर मंथन करना शुरू कर दिया है ताकि इसमें जितनी भी त्रुटियां हो उसको सुधार किया जा सके। क्योंकि अभी तक यानी 13 मई 2020 से इस पोर्टल को लॉन्च किया गया और आज तक करीब करीब तीस हजार इसके लिए जो शिकायतें आ चुकी है। तो फ्रेंड्स, हम आपको ले चलते हैं अपने ऑफिशियल साइट पे, यानी बिहार गवर्नमेंट के Parimarjan पोर्टल पे। वहां से हम आपको दिखाते हैं कि कैसे आवेदन जब किया जाता है जो ऑनलाइन म्यूटेशन के बाद किया जाता है, अगर आपसे गड़बड़ी हुई है या कर्मचारी से भी गड़बड़ी हुई है तो आप कैसे उसके लिए आवेदन करते हैं, तो आपके जो आवेदन है वो भेजा जाता है DCLR appeal दायर, यानी अदालत में DCLR appeal दायर करने के लिए। तो चलिए हम चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पे।
तो फ्रेंड्स हम आ चुके हैं, देख लीजिएगा Parimarjan पोर्टल पे, बिहार सरकार के राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के Parimarjan पोर्टल पे। यहाँ पे हम अपना पूरा डिटेल्स जब फिल करके और पूरा डिटेल्स फिल करके जब हम OTP verify करते हैं, OTP verify करने के बाद तो OTP verify करने के बाद देख लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पूरा डिटेल्स हमसे मांगा जाता है और यहाँ पे पूरा प्रॉपर्टी डिटेल्स आपसे मांगा जाता है। यहाँ पे मांगा जाता है कि आपकी क्यूरी क्या दिक्कत है और जो दिक्कत होता है उसमें आपको PDF के साथ अपलोड करना होता है फॉर्म फिलअप करके। जब फॉर्म फिलअप करके हम अपलोड करते हैं उसके बाद देखिए फ्रेंड्स हम आपको एक पेपर कटिंग के माध्यम से बताते हैं। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे डिजिटल जमाबंदी की चुनौती, त्रुटियाँ अब भी चुनौती है, यानी त्रुटि इसमें जितनी भी है, पहले जितनी दिक्कत होती दिक्कतों का सामना करना पड़ता था, आज भी उतना ही दिक्कतों का सामना सामना करना पड़ता है। ये क्यों हो रहा है तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बताया गया है हिंदुस्तान पेपर में खाता खेसरा की गड़बड़ी की शिकायतें अधिक है, ग्रामीण क्षेत्रों में खाता खेसरा की गड़बड़ी की शिकायतें अधिक है। पोर्टल में करीब 3000 शिकायतें आ चुकी है। आवेदकों के मुताबिक मूल केवाला में खाता एवं खेसरा का नंबर सही रहता है, लेकिन म्यूटेशन में अंचल कार्यालय की मूल में भूल से गलत नंबर चढ़ जाता है। यानी जब हम म्यूटेशन कराते हैं उस समय हम गलती जो अंचल कार्यालय के कर्मचारी हैं वो गलती कर देते हैं। अंचल कर्मियों की मनमानी के कारण पहले भी म्यूटेशन में काफ़ी परेशानी होती थी, यानी पहले भी इसमें काफ़ी परेशानी होती थी। अब बात कर लेते हैं फिर फ्रेंड्स की इसमें दिक्कत क्या है और इसमें क्या बदलाव हो जाए ताकि हमें सुरक्षा हो जाए। देख लीजिए फ्रेंड्स, जरूरी बदलाव के तौर तरीकों पर मंथन शुरू है, यानी जो भूमि विभाग का कर्मचारी है उस पर शुरू किया जा रहा है। ऑनलाइन प्रक्रिया में भी इसे अब तक दुरुस्त नहीं किया जा सका है। वास्तव में डिजिटल जमाबंदी में खाता खेसरा में सुधार का कोई ऑप्शन नहीं ऑनलाइन व्यवस्था में स्पष्ट है। यानी देख, जैसा मैंने दिखाया फ्रेंड्स, यहाँ पे जितना व्यवस्था है उसमें कहीं भी ऑनलाइन जो म्यूटेशन में करने के जो जगह होते हैं उसमें नहीं मिला है कि उसमें सुधार किया जा सके स्पष्ट रूप से। लेकिन देखिए फ्रेंड्स, Parimarjan पोर्टल में दिसंबर 2018 तक की डाटा है, यानी हुए जो म्यूटेशन खाता खेसरा में सुधार किए गए हैं उन्हीं का डाटा उपलब्ध है। और इसमें देखिए मांग है कि इसे कम से कम दिसंबर 2019 तक कर दिया जाए ताकि इसका जो ऑनलाइन म्यूटेशन का जो भी हो वो सुधार हो सके। शिकायतों के बाद राजस्व विभाग ने पोर्टल में जरूरी बदलाव के तौर तरीकों पर अपना काम यानी मंथन शुरू कर दिया है और जैसे ही होगा मंथन करने के बाद उस पर अपडेट आपको मिल जाएगा।
उसके बाद बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, देख लीजिएगा करीब 2018 तक की जो डाटा किया गया है तीन दशमलव छः पाँच करोड़ जमाबंदियों को डिजिटलाइज कर दिया गया है, जो पोर्टल तेरह मई को शुरू किया गया था उससे पहले। ठीक है फ्रेंड्स, जिससे देखिए फ्रेंड्स, जिससे म्यूटेशन बाधित हो रहा है, साथ ही कई तरह की भूमि विवाद भी सामने आ रहे हैं। तो इस प्रकार देख लीजिए फ्रेंड्स, आप पूरा अगर पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं और आप नहीं पढ़ना चाहते हैं तो जितना हम बता दिए मेन पॉइंट हम बता चुके हैं, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप पढ़ लीजिएगा। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो।
तो कैसा रहा आज का वीडियो? अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। फ्रेंड्स अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। Thanks for watching.